सुनिय गांधी की अध्यक्षता के दौरान राजनीती सीखने वाले राहुल गांधी को पहले पार्टी उपाध्यक्ष बनाया गया फिर 2017 में उन्हें पूरी तरह से कॉंग्रेस की कमान सौप दी गए और अब उन्हीं के नेत्रित्म में पार्टी पांच राज्यों में होने जा रहे विधान सबाचुनाव में उतर रही है लेकिन मनमोहन सरकार में केंद्रिय मंत्री का पत संभाल चुके हंसराज भारतवाज ने उन्हें नेता मानने से ही इंकार कर दिया सिर्फ इतना ही नहीं उन्होंने तो इशारों ही इशारों में राहुल गांधी के मंदर जाने पर भी सवाल उठा दिया पूर्व केंद्रिय मंत्री ने कहा कि मैं राहुल गांधी को एक नेता के रूप में स्वीकार नहीं करता वो इस बात को तभी समझेंगे जब वो कोई समवैधानिक पद प्राप्त करेंगे राहुल गांधी कौन का नेता है? मैं नहीं मानता हूँ जो भी गलत करते हैं धर्म के नाम पर वो गलत ही होता है मैं राहुल गांधी अभी पद नहीं मिला उसको फिर पता लगएगा राज़ी दर राज्ये हार रही कौन्ग्रेस परतंच कसते हुए हंसराज भारदवाच ने कहा कि कौन्ग्रेस इसलिए फेल होती है क्यूंकि वो धर्म की राजनीती में उलज गई है जवाहरलाल नहरू से लेकर इंद्रा गांधी धर्म की राजनीती में नहीं उलजे थे और वो सफल रहे कि हम ब्राह्मन हैं जाती के मंदिर में हम भी जाते हैं डान भी देता हूं मैं तो 20 राफ रुपे साल के लेकिन यह कभी नहीं कि आंके मुसल्मानों की मज़्य तोड़ती तो नजामुदीन में भी जाता हूं आपको बता दे कि इससे पहले 2015 में भी हंसराज भारत द्वाज ने राहूल गांधी पर जोरदार हमला बोला था जब वो पार्टी उपाध्यक्ष थे तब उन्होंने कहा था कि बीजेपी को टकर देने के लिए कॉंग्रेस बहुत कमजोर है क्यूंकि कॉंग्रेस और राहूल गांधी ग्राउंड रिपोर्ट से पूरी तरह अंजान है हंसराज भारत वाज 2009 से 2014 तक मनमोहन सरकार में कानून मंत्री रह चुके हैं इसके अलावा वो करनाटक और केरल के राज़ेपाल की जिम्मेदारी भी संभाल चुके हैं